सहस्त्र शिखा सहस्त्र पुरुषा सहस्त्र पाद स भूमिगुं सर्वातस्पित्वा त्यतिष्ठ दशांगुलम्मा। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। आप सभी भक्तों का, आप सभी यात्रिकों का, आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन है, सुस्वागत है Bhaktiras Live पर। बंधुओं, आज हम आपके लिए एक विशेष कार्यक्रम लेकर के आए हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि शालीग्राम भगवान की पूजा कैसे करें और भगवान शालीग्राम का प्रादुर्भाव कैसे हुआ। बंधुओं, गंडकी नदी से भगवान शालीग्राम का प्रादुर्भाव होता है। इसके संदर्भ में बहुत ही सुंदर katha है। वृंदा तुलसी, जो अपनी, जो एक पतिव्रता नारी थी और भगवान विष्णु ने उसके पतिव्रत धर्म को नष्ट किया और भगवान विष्णु को श्राप मिला कि वह पत्थर के बन जाए। माँ लक्ष्मी ने श्राप दिया वृंदा को कि तुम जड़ हो जाओ, तुम वृक्ष बन जाओ। तो वृंदा बन गई तुलसी, भगवान विष्णु बन गए शालिग्राम। और इन दोनों भगवान विष्णु कहाँ रहते हैं? गंडकी नदी जो नेपाल में है वहाँ पर। और भगवान विष्णु को जो शालीग्राम भगवान का स्वरूप है वो कहाँ से निकलता है? गंडकी नदी से। और ये शालीग्राम भगवान क्या हैं? ये शालीग्राम और नर्मदेश्वर शिवलिंग, अगर दोनों की बात करें तो ये दोनों ही ऐसे देव हैं जिनकी प्रतिष्ठा नहीं की जाती, ये स्वयंभू हैं, ये स्वयं ही प्रकट होते हैं, इनकी कोई ब्राह्मणों के द्वारा प्राण प्रतिष्ठा नहीं की जाती। अगर आपके पास शालीग्राम भगवान हैं, आपके घर में जहाँ पर आप पूजा स्थली है वहाँ पर आप शालीग्राम भगवान को आपने रखा है, भगवान आप शालीग्राम आपके घर में हैं, जहाँ आप भगवान के घर में रह रहे हैं, मेरे कहने का अभिप्राय कि जिस संसार ही भगवान का है, तो आपने कैसे पूजा करनी है और भगवान शालीग्राम की पूजा में क्या-क्या वस्तुएं जरूरी हैं, कौन-कौन से वह उपकरण हैं जो भगवान शिव शालीग्राम के पास हों तो भगवान शालीग्राम प्रसन्न रहते हैं। तो सर्वप्रथम अगर आपके घर में शालीग्राम भगवान हैं तो उनके साथ गोमती चक्कर का होना अति आवश्यक है। अगर आपके घर में शालीग्राम भगवान हैं तो उनके साथ दक्षिणावर्ती शंख का होना अति आवश्यक है। अगर आपके घर में शालीग्राम भगवान हैं तो उनके ऊपर तुलसी दल का चढ़ाना अति आवश्यक है। अगर आपके घर में शालीग्राम हैं तो उनको नित्य प्रतिदिन तिल का भोग लगाना अति आवश्यक है। अगर आपके घर में शालीग्राम हैं तो नित्य प्रतिदिन उनको अष्टगंध चढ़ाना अति आवश्यक है। अगर आपके घर में शालीग्राम हैं तो नित्य प्रतिदिन उनको दुर्वा कुरान चढ़ाना, चढ़ाना अति आवश्यक है। तो बंधुओं, कैसे करनी है शालीग्राम भगवान की पूजा और क्या स्त्रियां कर सकती हैं शालीग्राम की पूजा या स्त्रियां नहीं कर सकती शालीग्राम की पूजा?
तो बंधुओं, शालिग्राम की पूजा स्त्रियां जब भी करें तो अपने पति के साथ करें। अगर पूरे ब्रह्मांड में कोई भी मूर्ति का फल आप चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपको आपकी पूजा का फल मिले, तो वो एक ही ऐसी प्रतिमा है, एक ही ऐसी मूर्ति है शालिग्राम भगवान या फिर श्री नर्मदेश्वर महाराज, जिनकी पूजा करने से आपको आपकी पूजा का संपूर्ण फल, संपूर्ण लाभ प्राप्त हो सकता है। तो बंधुओं, ध्यान से देखिए इस वीडियो को। भगवान भगवान विष्णु का स्वरूप शालिग्राम भगवान जहां भी रहते हैं वहां पर क्या करते हैं, सर्वप्रथम ये भूत प्रेत पिशाच को दूर भगा देते हैं, सदैव दरिद्रता को दूर भगा देते हैं, सदैव इनके पास कोई भी ऐसी बुरी जो नेगेटिविटी है वो नहीं रहती, सदैव पॉजिटिविटी रहती है। शालिग्राम भगवान जहाँ रहते हैं वहाँ से सौ सौ कोस दूर तक कोई भूत प्रेत पिशाच फटक नहीं सकता। और आप भाग्यशाली हैं अगर आप भगवान शालिग्राम भगवान की पूजा के अधिकारी हैं। तो सर्वप्रथम आप अपने घर में जो भी शालिग्राम भगवान को स्नान करवाते हैं और भगवान का धोवन, जो बिंदु जल मात्र भी अगर आप ग्रहण करते हैं तो क्या होता है, अकाल मृत्यु हरणम सर्व व्याधि विनाशनम विष्णु पादोदकम पित्वा पुनर्जन्मना विद्यते। उस व्यक्ति की अकाल मृत्यु का हरण हो जाता है, सर्व व्याधि विनाशनम, सारी व्याधियों का विनाश हो जाता है। विष्णु पादोदकम पित्वा, जो भगवान विष्णु के चरणों का रस पान करता है, पान करता है, पुनर्जन्म ना विद्यते, फिर उसका पुनर्जन्म नहीं होता, सीधा वह बैकुंठ लोक में चला जाता है। तो बंधुओं, अपने घर में भगवान शालिग्राम को अगर आपने स्थापित किया है तो सर्वप्रथम आप भगवान को एक पात्र में, पात्र अगर चांदी का हो, स्वर्ण का हो, पीतल का हो, तांबे का हो तो अत्युत्तम है। भगवान को बीच में स्थापित कीजिए, नीचे एक तुलसी दल रखिए और भगवान का फिर आवाहन कीजिए। वैसे तो भगवान आपके घर में ही है, लेकिन भगवान का एक स्वरूप नटखट भी है। भगवान को सकल संसार की चिंता है। अपने अपने घरन की सब काहुन को पीड़, तुम्हें पीड़ सब घरन की, धन्य धन्य रघुबीर। तो भगवान हर एक भक्त की इच्छा पूर्ण करने के लिए कभी कहीं चले जाते हैं, कभी कहीं चले जाते हैं। तो भगवान की पूजा से पूर्व पहले भगवान का आवाहन कीजिए, भगवान से प्रार्थना कीजिए कि प्रभु आप कहीं पर भी हैं, वहां पर आप हमारे घर में आइए और आकर के अपना स्नान करवाइए। तो भगवान को तुलसी दल के ऊपर आप स्थापित कीजिए। फिर एक अर्घ में, अर्घे में अगर अर्घा तांबे का तो अच्छा है, नहीं तो चांदी का अर्घा भी हो तो अति उत्तम है। उसमें आप शुद्ध जल डालिए, शुद्ध जल से चार बार भगवान को स्नान करवाइए। पाद्योपाद्यम पहले भाव रखिए, भगवान का हम चरण धो रहे हैं, हस्तयोर्गम भगवान के हाथ धुलवा रहे हैं। फिर उसमें थोड़ा सा आप गंध इत्यादि डाल करके भगवान को गंध अर्घ आप अर्पण कीजिए। भगवान को अर्घ उत्पन्न करने के बाद स्नान करवाइए। स्नान करवाने के बाद भगवान को आप दूध से स्नान करवाइए। दूध से स्नान करवाने के बाद आप फिर शुद्ध जल से भगवान को स्नान करवाइए। फिर आप दधी से भगवान को स्नान करवाइए। उसके उपरांत फिर शुद्ध जल से स्नान करवाइए। फिर आप भगवान को दही से, घी से स्नान करवाइए। घी घी से स्नान कराने के बाद आप फिर शुद्ध जल से स्नान करवाइए। फिर भगवान को मधु शहद से स्नान करवाइए। फिर आप शुद्ध जल से स्नान कराइए। फिर भगवान को शक्कर से स्नान करवाइए और फिर शुद्ध जल से स्नान करवाइए। फिर आप भगवान को गंधोदक स्नान करवा करके भगवान को अच्छे तरह से आप स्नान करवाइए, भगवान को मलिए और उसके बाद भगवान को शुद्ध वस्त्र से आप भगवान का प्रोक्षण कीजिए, भगवान को पोंछ करके आप सिंहासन पर भगवान को पधराइए। और फिर आपने क्या करना है, फिर आपने भगवान को यज्ञोपवीत अर्पण करना है। यज्ञोपवीतम परमं पवित्रम प्रजापतेयत सहजम पुरस्तात् आयुष्यमग्रम प्रतिमुंच शुभ्रम यज्ञोपवीतम बलमस्तु तेजः। तो भगवान को यज्ञोपवीत अर्पण करने के बाद आप भगवान को सुंदर वस्त्र अर्पण कीजिए। सुंदर वस्त्र अर्पण करने के बाद आप अष्टगंध से भगवान को तिलक लगाइए और फिर आपने भगवान को तिल चढ़ाने हैं, सफ़ेद रंग के तिल। एक बात याद रखें कि हम वैसे प्रत्येक देव की पूजा में चावलों का प्रयोग करते हैं, लेकिन एक खास तौर पे आपको बात बताना चाहता हूं कि भगवान शालिग्राम जी को भूल कर भी चावल ना चढ़ाएं, क्योंकि भगवान को चावल का भोग नहीं लगता, भगवान को सफ़ेद तिल का भोग लगाया जाता है। अगर आपके पास सफ़ेद तिल नहीं है, चावल है, तो आप चावलों को पीला रंग करके भगवान को अर्पण कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर आप यही संभव हो तो तिल ही चढ़ाएं। तिल चढ़ाने के बाद आप भगवान को पुष्पमाला अर्पण करें। पुष्पमाला में भी आप कलियों की माला बहुत सुंदर सुंदर, और उसके बाद आप भगवान को तुलसी दल अर्पण करें। तुलसी हेम रूपाम च रत्न रूपाम च मंजरीम भव मोक्ष प्रदम तुभ्यम समर्पयामि हरि प्रियाम। हरि को जो सबसे प्रिय है वो तुलसी दल भगवान को आप अर्पण करें। फिर भगवान को आप लगाएं भोग। भोग में नैवेद्य, किसी प्रकार का भी नैवेद्य भगवान को आप अर्पण कर सकते हैं। नैवेद्य में भी आप तुलसी दल का प्रयोग अवश्य करें। और फिर जब नैवेद्य अर्पण करें तो भगवान के सम्मुख घंटी नाद अवश्य करें, क्योंकि भगवान विष्णु को सबसे अधिक प्रिय है। भगवान घंटी के बिना कभी भोग नहीं लगाते। वहाँ पर आप घंटी नाद कीजिए। और जो मैंने आपको स्नान बताया है, उस स्नान में जब आपने अंत में भगवान का स्नान करना है तो आप भगवान के किसी भी स्तोत्र का, जो पीछे मैंने आपको विधि बतानी थी, तो उसमें आप दक्षिणावर्ती, दक्षिणावर्ती शंख का प्रयोग करें। दक्षिणावर्ती शंख की आकृति जो ऊपर से बिल्कुल बंद होता है, और उस जल, उस शंख में अगर आप जल भर करके भगवान विष्णु को, भगवान शालिग्राम को अर्पण करते हैं तो आपको अनंत गुणा लाभ प्राप्त होता है। ये शंख बजाया नहीं जाता, इससे केवल भगवान की पूजा की जाती है। तो ये शंख जल से भर करके भगवान के साथ भी रखें। जब भी भगवान को सिंहासन पर पधरा दे तो ये शंख भी भगवान के साथ रखें और भगवान विष्णु के साथ में गोमती चक्र के ऊपर भी अष्टगंध लगा करके आप राधा रानी का स्वरूप मान करके उनको साथ में स्थापित करें। और फिर भगवान विष्णु की लक्ष्मी नारायण की आप आरती उतारें तो निश्चित ही शालीग्राम भगवान की पूजा का आपको फल प्राप्त होगा। और फिर भगवान की आप तुलसी की माला से आप भगवान के द्वादक्षर मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करें तो अति उत्तम है। और भगवान शालीग्राम की जो पूजा है विशेष तौर पर पूर्णमासी को इस विधि से आप करें और नित्य प्रतिदिन साधारण जल से दक्षिणावर्ती शंख में आप जल अर्पण करके भगवान को चढ़ाते रहें, भगवान को तिलक लगाते रहें। लेकिन जो मैंने ये आपको विधि बताई है, संपूर्ण विधि, इस विधि को केवल पूर्णमासी के दिन भी आप करें तो भी अधिक आपको फल प्रदान करने वाली है। बंधुओं, ये था शालीग्राम की पूजा कैसे करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Bhaktiras Live को सब्सक्राइब नहीं किया तो सर्वप्रथम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल का चिन्ह दबाएं ताकि हमारे द्वारा दी गई प्रत्येक जानकारी सहजता से आप तक पहुंच सके। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।